दोस्तो आज का वीडियो है आई हेंडिकेप के बारे में इसके बारे में आज हम फूरे विस्तार से जानेंगे कि कैसे हम इसको पता कर सकते हैं और कैसे एपलाई कर सकते हैं क्या-क्या कंडिशन्स होते हैं और कितने परसेंट को जो है हाई हेंडिकेप माना जाता है तो मिल जाएगा यह कैसे पता करेंगे जैसे कि सबसे पहले तो आप यह समझे लिए कि किस प्रसेंट में आपको यह हैंडीकेप का सर्टिपिकेट मिल सकता है कई लोगों को यह मानना होता है कि उनको अगर माइनस दू माइनस त्री इस टाइप की नंबर लगते हैं तो वो समझत परसेंट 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 श्राइप की बहुत सारे 90% तक के उसमें कैटिक्री रखा गिया है उस अधार में आपको आई हेंडिकेट सर्टिपिकेट जो हैं मिलेगा दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो मैं आपको एक आसान सा रास्ता बताएघा हूं सबसे पहले कि य आपकी जो द्रिष्टी है वो बहुत ही ज्यादा खराब है यानि कि अगर आप चस्मा लगा कर भी 6 by 6 by 18 या फिर 6 by 24 इस टैप के विजन आपको clear नहीं दिखा है चस्मा लगाने के साथ तब जाके आप थोड़ी उम्मीद कर सकते हैं और चस्मा लगाने के बाद अगर आपको यह सब विजन दिख रहा है तो फिर आप आप आई हैंडीकेप के लिए एपलाइड नहीं कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर एक चार्ट दिखा रहा हूं आपको आप इस चार्ट से मैं आपको समझाता हूं चलिए मैं भी अपना मोबाइल ले लेता हूं तो इस चार्ट में आप सबसे पहले सबसे नीचे आप देखिए जहां पर लिखा हुआ है 6 x 5 तो इसको आप छोड़ दीजिए क्योंकि यह जो है बहुत ही एक अच्छा बहतरी विजन रहता है इतना आप नहीं देखा जाता है उसके उपर जो है 6 x 6 इस विजन को अगर जी अच्छा विजन कहलाता है तो उसके उपर आप देखिए 6 x 9, 6 x 12 और 6 x 18, 6 x 24 ठीक है आपको ध्यान देना है 6 x 9 याने की 20 x 30 जहां से आपको दिखाई दे रहा है वहां से लेका 6 x 18 याने की 20 x 60 जो एरिया है जो मतलब जो कैटेगरी है उस कैटेगरी में आपको अगर च अंदर इतने ज्यादा पावर नहीं आता है इसमें वही 3-4 नंबर तक के ही इसमें आजाता है इस कैटेगरी में तो उसमें आपको हैंडिकेप सर्टेपेकर नहीं बनता है नंबर आपको मिलेगा सबसे उपर जैसे कि आप देख रहे हैं सबसे उपर आप देखेंगे तो आ उसके उपर और भी जाता है, तो इस ताइप से बहुत सारे ऐसे कैटिकरी इसमें बना रखे हैं, जो थोड़ी कन्प्यूजन है, इसलिए इसका सीधा सा एक्जाम्पल है, आप अपने लोकल आई हास्पिटल में जाईए, वहां से डॉक्टर से अपना आई टेस्ट और उन से कहिए कि मेरा आई विजन कितना है, चसमा लगाने के साथ है, अगर आपका जो आप है वो काफी खराब है, आपको दिखाई नहीं देता है, यानि कि अगर टार्ज की लाइट भी आपको ठीक से दिखाई नहीं देता है, महसुस नहीं होता है बहुत अच्छे से, तो एक कंडिशन वो होती है कि आपको सेटिफिकेट मिल सकता है, जो मैंने बता है कि आप अपने आई स्पेसलिस से बोच सकते हैं, आपका नमबर जो है, आपको आखों में जो नमबर आ रहा है, उसाथ ही विजन है, आपके कार्ड में दरसा दे, वो दरसाने के बाद आपक आपको ये क्लियर हो जाएगा कि आपका पावर के साथ कितना विजन बन रहा है, और बिना पावर के कितना विजन उसमें बन रहा है, ये सब आपको आपके डाक्टर ही बताएंगे, अगर आपको लगता है कि ये डाक्टर के द्वारा दिया गया पावर उसको लगाने के ब हिला के भी या आगे पीछे करके भी बोलिए कि अगर आपने उस तो पाची उगल देख लिया तो पिर आपका certificate नहीं बनेगा यह एक्दम सीधा और सराल तरीका है अगर यह नहीं नहीं दिखता है तब जाके आप एपलाई करें क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत धानली भी है भस्ता चार भी है कई लोगों कैसा होता है कि कुछ भी थोड़ा सा पावर रहता है उसमें भी पैसा खिला के certificate ले लेते हैं लेकिन जलाली जो है हम यहाँ पे सीधी और साफसुत्री बात करने वाले है कि आपको किस कंडिशन में certificate मिलता है अगर यह पांच यूंगल आपको आपको नहीं कर सकते हैं अब आपको एपलाई कैसे करना है उसके लिए बहुत है आप गवर्मेंट के वेबसाइट पर जाएए आप सर्च करेंगा उसके बाल वहां से एक फॉर्म आपको निकाल देना है फॉर्म को फिलप कर लिजे सिगनेचर कर लिजे और अपने डाक्टर के द्वारा दिया गया आई प्रेस क्याप्शन कार्ट मिलत जो दर्साय गया आपका नंबर और आपका विजन उसको भी वहां सब्मिट करना है सौरी दोनों को सब्मिट करना है फॉर्म को फिलप करेंगे और पोस्त कर देना है इसको आलाइन भी आप सकते हैं तो यह थी थी थोड़ी बहुत जानकरी जिसे हो सकता है आपके काफी हेल्प हुई हो इस बारे में और अधीक आप जानना चाहते हैं तो बिलता रहे हैं फिर बिले कि अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जाएं